हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं आपका educator Kamlaksh Jha. Fifth of January 2021 का Current Affairs का ये lecture आप लोग देख रहे हैं। प्रीलिम्स और मेंस दोनों पॉइंट ऑफ व्यू से ये lecture इंपॉर्टेंट है। अगर आप civil services की तैयारी कर रहे हैं या फिर किसी भी स्टेट civil services एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए मैंडेटरी है रेगुलरली इस lecture को देखना और lecture में जो मैं आपको इंस्ट्रक्शंस देता हूं उसको आपको रिलीजियसली फॉलो करना है। अगर आप ऐसा करेंगे तो हंड्रेड परसेंट गारंटी आपका सिलेक्शन होगा। हंड्रेड परसेंट की गारंटी की बात जो मैं करता हूं वो बाकायदा proof दिखाकर करता हूं। आप नीचे डिस्क्रिप्शन पर प्रूफ्स चेक कर सकते हैं। मैंने जो अपने स्टूडेंट्स को पढ़ाया था UPSC 2020 एग्जाम के एक से डेढ़ साल पहले, उन्हीं से रिलेटेड क्वेश्चन बने हैं। और स्टेट civil services की बात करें तो यूपीपीसीएस 2020 एग्जाम के एक से डेढ़ साल पहले जो भी टॉपिक्स मैंने कवर कराए थे उन्हीं से रिलेटेड एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए, क्योंकि यहां पर जो आपको टॉपिक्स कवर कराए जाते हैं वो civil services examination point of view से कवर करवाए जाते हैं। और सभी सोर्सेज से मैं यहां पर आप लोगों के लिए news कवर करता हूं। इसका मतलब यह है कि अगर आप Current Affairs यहां से फॉलो कर रहे हैं तो आपको कहीं और Prepration करने की आवश्यकता नहीं है, कुछ भी Current Affairs पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। फुल फ्लेज तैयारी आपकी यहीं से होती है, राइट। और आप जो है वो ये Current Affairs के lecture देखने के बाद अपने डेली टारगेट्स करो, जनरल स्टडीज के टॉपिक्स फिनिश करो, ऑप्शनल की तैयारी करो, बाकी Current Affairs की पूरी जिम्मेदारी यहाँ पर आपकी हो जाती है। यानी कि मेरी जिम्मेदारी होती है आपको कवर कराना और हर एक चीज आपकी कवर होती है civil services एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव से। तो आप देख सकते हैं कि आज की ये टॉपिक्स हैं जो आज अपन डिस्कस करने वाले हैं। एंड गाइज, अगर आपको पीडीएफ पैकेज को ज्वाइन करना है तो मात्र हंड्रेड रुपीज पूरे महीने की फीस है। पूरे महीने में हंड्रेड रुपीज, मात्र हंड्रेड रुपीज में आपको डेली लेक्चर्स की पीडीएफ दी जाती है। आपको हैंड आउट नोट्स प्रोवाइड किए जाते हैं, lecture का वीकली कंपाइलेशन आपको मिलता है आपके रिवीजन के लिए, आपको मंथली मैगजीन प्रोवाइड की जाती है। और आपको सैंपल देखना है किस प्रकार का ये मटेरियल होता है तो नीचे डिस्क्रिप्शन पर सैंपल वीडियो आपको मिल जाएगा, तो आपको मटेरियल जो है वो का अंदाजा लग जाएगा कि क्या क्वालिटी होती है मटेरियल की। और बाकी ये ऑफर है, अगर आपको ऑफर चाहिए तो आप ऑफर भी ले सकते हैं। और ये मंथली एमसीक्यू की पीडीएफ आपको चाहिए जिसमें मिनिमम 200 क्वेश्चन कवर कराए जाते हैं तो वो भी आप ले सकते हैं। और कैसे इसको ज्वाइन करना है पेड पैकेज को, तो ये पूरी चीज इंफॉर्मेशन दी हुई है, वीडियो को पॉज करके पढ़ लीजिए। और फीस कैसे पे करनी है तो इस क्यूआर कोड का इस्तेमाल आप कर सकते हैं फीस पे करने के लिए, या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन पर पूरी डिटेल आपको पेमेंट से रिलेटेड मिल जाएगी, ठीक है। और अगर कुछ समस्या आती है आपको, यानी कि पेड पैकेज से रिलेटेड कोई भी समस्या आ रही है, कुछ और आपको पूछना है तो आप मुझे फेसबुक पर मैसेज करके पूछ सकते हो, या फिर Current Affairs से रिलेटेड कुछ पूछना है, जानकारी चाहिए तो आप मैसेज कर दीजिएगा। और अगर आप फेसबुक पर नहीं हो तो ये मेरा नंबर है nine seven one three two eight two eight three eight. ध्यान रहे नंबर पर कॉल नहीं करना है, कॉल अटेंड नहीं किए जाएंगे। एसएमएस के थ्रू या टेलीग्राम पर मैसेज करके आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरा रिप्लाई आपके पास विद इन ट्वेंटी फोर आवर्स आ ही जाएगा हंड्रेड परसेंट। जो भी आपको पूछना है आप पूछ सकते हैं, ठीक है। और अगर आप टेलीग्राम पर है तो टेलीग्राम पर आप जो है वो मुझे मैसेज कर सकते हैं। टेलीग्राम पर है अगर आप तो मैसेज नहीं, मैसेज तो आप कर चुके हैं, राइट, मैंने बता ही दिया। टेलीग्राम पर अपना एक चैनल भी है और डिस्कशन ग्रुप भी है, उसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं अगर आप टेलीग्राम पर हैं तो। तो चलो आपका समय नहीं वेस्ट करेंगे अब और तुरंत lecture को शुरू कर देते हैं।
गाइस बात करेंगे मनाथु पद्मनाभन के बारे में। तो मनाथु पद्मनाभन जी कौन थे? तो ये एक इंडियन सोशल रिफॉर्मर, भारतीय समाज सुधारक और एक स्वतंत्रता सेनानी, फ्रीडम फाइटर थे ये केरला के। तो याद रखिएगा केरला से बिलोंग करते थे ये। डायरेक्टली ऐसे क्वेश्चन जो है वो मैच द फॉलोइंग क्वेश्चन या चूज द करेक्ट पेयर में आ सकते हैं। इसके अलावा इनका जन्म जो हुआ था वो 2 जनवरी को हुआ था और अभी बीता है 2 जनवरी, तो दैट्स वाई ये टॉपिक इनकी बर्थ एनिवर्सरी के लिए हमें news में देखने को मिला था। तो 1878 2 जनवरी को इनका जन्म हुआ था और इनकी डेथ हुई थी 1970 25 फरवरी को। एंटी अनटचेबिलिटी एजिटेशन में इन्होंने पार्टिसिपेट किया था, अस्पृश्यता विरोधी आंदोलन में, और मंदिरों में सभी जातियों के प्रवेश की इन्होंने वकालत करी थी। इन्होंने वाइकॉम सत्याग्रह में पार्टिसिपेट किया था और साथ ही साथ नायर सर्विस सोसाइटी एनएसएस इसका फाउंडेशन इन्होंने किया था, इसकी स्थापना इन्होंने करी थी। ठीक है, तो ये बस बेसिक फैक्ट इनसे रिलेटेड दो तीन पॉइंट्स जिसको आपको बस ध्यान में रखना। गाइस बात करेंगे स्कॉटिश इंडिपेंडेंस रेफरेंडम के बारे में। तो पहले तो स्कॉटलैंड की आप लोकेशन देखो, ये वर्ल्ड मैप आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ पर यूरोप में आप देखिए यूके आपको दिखाई दे रहा है, यूके के यहाँ पर ऊपर नॉर्थ साइड में आपको स्कॉटलैंड दिखाई देता है। देखो ऐसे question map wise civil services में प्रीलिम्स में पूछे जा चुके हैं, तो याद रखो थोड़ी लोकेशन स्कॉटलैंड यहाँ पर यूके के नॉर्थ में है, राइट। वेल्स यहाँ पर इसके वेस्ट में हम लोग को नजर आता है और यहीं पर ही नदर्न आइलैंड है। तो ऐसी ये पूरी लोकेशन जो है वो अच्छे से आपको पता होनी चाहिए कि इंग्लैंड कहाँ पर है, स्कॉटलैंड कहाँ पर है, वेल्स कहाँ पर है, क्योंकि नॉर्थ टू साउथ या ईस्ट टू वेस्ट टाइप के क्वेश्चन आ जाते हैं कि इसको अरेंज करो नॉर्थ टू साउथ में। जैसे कि स्कॉटलैंड वेल्स लिख दिया और नदर्न आइलैंड लिख दिया और आपसे पूछा गया कि इसको नॉर्थ टू साउथ में अरेंज करना है, तो सबसे पहले आएगा स्कॉटलैंड, फिर नदर्न आइलैंड, फिर वेल्स आएगा, राइट। तो इस प्रकार से जो है वो आप लोग को अपनी तैयारी करनी है। मैप वगैरह कभी भी देखो तो इस तरीके से जो है वो पूरे अच्छे से देखा करो, ठीक है। तो स्कॉटलैंड कहाँ पर है? यूके के, मतलब यूके में ही आता है ये स्कॉटलैंड। इंग्लैंड के ऊपर हम लोग को नॉर्थ में देखने को मिलता है या फिर यूके के नॉर्थ साइड में आपको स्कॉटलैंड नजर आता है। तो ये स्कॉटिश इंडिपेंडेंस रेफरेंडम है। अब रेफरेंडम का मतलब क्या होता है? रेफरेंडम का सिंपल सा मतलब होता है पब्लिक वोट, कि पब्लिक वोट करती है किसी डिसीजन पर तो उसको रेफरेंडम कहा जाता है। पब्लिक रेफरेंडम जनरली बोलते हैं या पब्लिक वोट इसको कहा जाता है रेफरेंडम को। तो स्कॉटिश इंडिपेंडेंस रेफरेंडम है, तो यहाँ पर इस क्षेत्र में जो रहने वाले जो लोग हैं, पहले एक रेफरेंडम हुआ था जिसके थ्रू लोगों से पूछा गया था कि लोगों को यूके का हिस्सा ही बने रहना है, यानी कि यहाँ के जो सिटीजन है क्या वो ये चाहते हैं कि यूके का हिस्सा ही स्कॉटलैंड रहे या फिर वो स्कॉटलैंड को एक इंडिपेंडेंट कंट्री के तौर पर चाहते हैं। तो पहले जो ये रेफरेंडम हुआ था तो उसमें फेल हो गया था ये रेफरेंडम। 2014 में ये हुआ था, ये वाली चीज आपको ध्यान में रखनी है। 2014 में ऐसा रेफरेंडम हुआ था जहां पर स्कॉटलैंड के निवासियों से पूछा गया था कि आपको यूके का हिस्सा बनना है या फिर यूके से अलग होना है, राइट। तो उन्होंने वोट किया था कि उनको यूके के साथ ही, यूनाइटेड किंगडम के साथ ही रहना है। तो ये भी एक आपको चीज पता होनी चाहिए। और अभी ये स्कॉटिश इंडिपेंडेंस रेफरेंडम का टॉपिक news में क्यों सामने आया है? तो देखिए ब्रिटेन के जो प्राइम मिनिस्टर हैं बोरिस जॉनसन, इन्होंने सजेस्ट किया है कि स्कॉटलैंड जो है वो एक दूसरा फिर से इंडिपेंडेंस रेफरेंडम 2050 तक ना करे। अब ऐसा क्यों कहा, ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर ने? तो ऐसा इसीलिए कहा क्योंकि अभी ब्रेक्सिट हुआ है, ब्रिटेन यूरोपियन यूनियन से एग्जिट हो गया है। तो ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर को यह डर है कि कहीं अगर स्कॉटलैंड रेफरेंडम अगर कर देता है और फिर वो एक इंडिपेंडेंट कंट्री बन जाता है, और या फिर वहां के लोग जो है वो थोड़े से इन्फ्लुएंस हो जाए कि अब मेनली जो है वो फायदा यूरोपियन यूनियन के साथ जुड़ने में है, ना कि यूके के साथ जुड़ने में। अगर ऐसी, ऐसा माइंडसेट अगर लोगों के बीच में हो जाए, क्योंकि देखो ब्रेक्सिट में एक चीज आपको बहुत अच्छे से क्लियर होनी चाहिए, मैंने आपको पढ़ाया भी है, ब्रेक्सिट का जो रिजल्ट आया था ना, ब्रेक्सिट में भी पब्लिक रेफरेंडम हुआ था कि लोगों से पूछा गया था ब्रिटेन के कि लोगों को यूरोपियन यूनियन का हिस्सा बनना है कि नहीं बनना, तो उसमें जो मेजोरिटी ऑफ पर्सन जो थे ना, उन्होंने बोल दिया था कि यूरोपियन यूनियन से ब्रिटेन को हट जाना चाहिए, बट जो मेजोरिटी थी ना वो इक्का दुक्का परसेंट की थी, राइट, यानी कि ज्यादा एक बड़ा बड़ा वास्ट गैप नहीं था, राइट, मेजोरिटी और माइनॉरिटी में इक्का दुक्का गैप था ये। तो इसलिए ब्रिटेन प्राइम मिनिस्टर को डर है कि अगर स्कॉटलैंड के अंदर दोबारा से फिर से पब्लिक रेफरेंडम हो जाता है या फिर पब्लिक वोट होता है स्कॉटलैंड के इंडिपेंडेंस के लिए, तो हो सकता है कि स्कॉटलैंड यूके से अलग हो जाए, हो जाए, इंडिपेंडेंट हो जाए। तो ये चीज जो थोड़ी सी डर थी, तो इन्होंने सजेस्ट किया है कि 2050 तक स्कॉटलैंड को एक दूसरा इंडिपेंडेंस रेफरेंडम नहीं कंडक्ट कराना चाहिए, राइट। तो ये चीज हम लोग को यहां पर देखने को मिली थी, दैट्स वाई ये टॉपिक news में था। थोड़ा सा आप हिस्ट्री भी जानो कि स्कॉटलैंड और इंग्लैंड कब यूनाइट हुए थे, कब एक साथ हुए थे। देखिए स्कॉटलैंड पहले अलग हुआ करता था, ये यूके का हिस्सा नहीं था, बट क्या हुआ 1707 में, 16 जनवरी 1707 में एक एक्ट ऑफ यूनियन साइन हुआ स्कॉटलैंड और इंग्लैंड के बीच में, और फिर 1707 में ही ये इफेक्ट में आ गया था, यानी कि लागू हो गया था। और उस समय स्कॉटलैंड जो है वो इसका इंग्लैंड का हिस्सा बन गया और फिर यूनाइटेड किंगडम नाम की कंट्री हम लोग को नजर आई ब्रिटेन की। और स्कॉटिश पार्लियामेंट जो थे थी वो डिसॉल्व हो गई थी, रद्द हो गई थी, और एक सिंगल पार्लियामेंट हमें देखने को मिली थी वेस्टमिंस्टर लंदन के अंदर, राइट। तो ये चीज हम लोग को नजर आई थी, तो ये था। और एक्चुअल में क्यों स्कॉटलैंड जो है वो यूके का हिस्सा बना या फिर क्यों स्कॉटलैंड ने इंग्लैंड को ज्वाइन किया, ये भी क्वेश्चन बन सकता है। तो देखिए उस समय पर 1707 के पीरियड पर स्कॉटलैंड की स्थिति बिल्कुल भी अच्छी नहीं थी इकोनॉमिक वाइज। तो उसने सोचा कि उसकी कंट्री के फाइनेंस वैसे ही खराब है, पुअर है, तो उसने सोचा कि ये अगर यूके का हिस्सा बन जाएगी, और यूके आप जानते हैं ये जो पीरियड था ये आ, मतलब मॉडर्न इंडिया में आपने पढ़ा होगा कि 1707 औरंगजेब की डेथ के बाद से ही मॉडर्न इंडिया शुरू हो जाता है। फिर बाद में यूके के अंदर इंडस्ट्रियलाइजेशन आ रहा था, और उससे पहले यूके जो थी वो रिच होती जा रही थी, राइट, क्योंकि उसका दबदबा ऑल ओवर द वर्ल्ड हम लोग को देखने को मिल रहा था। वेरियस कॉलोनीज जो है वो उसने बनाना ऑलरेडी शुरू कर दी थी। तो यूके पावरफुल जो है वो बॉडी थी, इंग्लैंड पावरफुल था उस समय। तो स्कॉटलैंड ने सोचा कि इंग्लैंड के साथ जुड़ना ही जो होगा वो उसके लिए बेहतर होगा, क्योंकि वो अपने इंडिपेंडेंट फाइनेंसेस वगैरह को मैनेज नहीं कर पा रहा था, अपने लोगों की देखभाल नहीं कर पा रहा था। कंट्री की हालत उस समय स्कॉटलैंड की काफी पुअर थी। तो उसने सोचा कि इंग्लैंड के साथ अगर ये जुड़ जाएगी स्कॉटलैंड तो उसमें स्कॉटलैंड की भी भलाई होगी। तो ऐसा हुआ था उस समय 1707 के पीरियड में, राइट। तो ये चीज हमें देखने को मिली थी।
और इंडिपेंडेंस का मेन केस हम लोग को क्या देखने को मिलता है, तो देखो जो भी लोग आज की रेट में सपोर्ट कर रहे हैं कि स्कॉटलैंड को अलग हो जाना चाहिए, तो उनका मानना यह है कि अगर स्कॉटलैंड इंग्लैंड से अलग हो जाती है, यूके से अलग हो जाती है, एक इंडिपेंडेंट कंट्री हम लोग को आने वाले समय में अगर देखने को मिलती है, तो लोग ये कह रहे हैं कि इसमें स्कॉटलैंड जो है वो काफी रिच हो जाएगी, अमीर हो जाएगी। कैसे अमीर हो जाएगी स्कॉटलैंड? तो कहा गया कि स्कॉटलैंड इंडिपेंडेंटली फिर अपना डिसीजन ले सकेगी, अपने रिसोर्सेज को उसको कहां पर एलोकेट करना है, किस प्रकार से उसको खर्चा करना है, इन्वेस्टमेंट करना है, तो उसकी पूरी जिम्मेदारी फिर स्कॉटलैंड के पास जब आ जाएगी तब स्कॉटलैंड ऑटोमेटिकली जो है वो इंप्रूव हो जाएगी, यानी कि अपने आप में जो है वो एक स्ट्रेंथन इकोनॉमिक कंट्री के तौर पर हमें देखने को मिलेगी, एक मजबूत कंट्री के तौर पर देखने को मिलेगी। अब देखो वो जो पीरियड था 1707 का और आज का जो पीरियड है, तो आज का पीरियड ग्लोबलाइजेशन का है, ट्रेड का है, आप ऑलरेडी जानते हैं। तो उस समय ट्रेड करना थोड़ा सा मुश्किल था क्योंकि टेक्नोलॉजी जो थी उस समय उतनी एडवांस नहीं हुआ करती थी, राइट। बट आज की रेट में ट्रेड करना जो है वो काफी ईजी है। तो यही चीज है जिसके कारण से आज की रेट में जो लोग सपोर्ट कर रहे हैं कि स्कॉटलैंड को एक इंडिपेंडेंट कंट्री बन जाना चाहिए, तो उनका मानना यही है कि स्कॉटलैंड एक इंडिपेंडेंट कंट्री बनेगी और वो यूरोपियन यूनियन को ज्वाइन कर लेगी, तो अल्टीमेटली स्कॉटलैंड का फायदा होगा, राइट, और कंपैरेटिवली यूके के मुकाबले। तो ये चीज जो है वो यहाँ पर बताई गई है, राइट। और फिर स्कॉटलैंड जो है वो जैसे यूके की पॉलिसी को आज की रेट में स्कॉटलैंड को फॉलो करना होता है, जैसे कि न्यूक्लियर वेपन्स पे खर्चा करना, बिलियंस ऑफ पाउंड जो है वो इन्वेस्ट करना, तो उसकी जगह जो है वो स्कॉटलैंड चाइल्ड केयर और दूसरे वेलफेयर प्रोग्राम्स वगैरह में जो है वो खर्चा कर सकेगी, राइट, अपने अकॉर्डिंग जो है वो डिसीजन ले सकेगी। तो ये चीज है, बट आप लोगों को इतना डिटेल में जाने की आवश्यकता नहीं। बट ये वाला जो पॉइंट्स है बेसिक कि स्कॉटलैंड और इंग्लैंड कब यूनाइट हुए थे, तो एक्ट ऑफ यूनियन थोड़ा सा ध्यान में रखना प्रीलिम्स पर्सपेक्टिव से, थोड़ी डेट आपको पता होनी चाहिए। 1707 औरंगजेब की मृत्यु हुई थी, तो उस समय ये यूनाइट हुआ था स्कॉटलैंड और इंग्लैंड, और फिर बाद में आकर यूनाइटेड किंगडम नाम की कंट्री हम लोग को देखने को मिली थी, राइट, दोनों की यूनाइट होने के बाद। तो ये चीज आपको पता होनी चाहिए। और 2014 में इसका आखिरी रेफरेंडम हुआ था जहां पर लोगों ने मना कर दिया था कि स्कॉटलैंड जो है वो अलग नहीं होना चाहिए यूके से, उसको यूके का ही पार्ट रहने दिया जाना चाहिए। तो ये है कुछ बेसिक से फैक्ट्स जिसकी आपको एक जानकारी होनी चाहिए। International organisation of securities commission, तो इस टॉपिक को अपन देखेंगे तो आपको यहां पर मेनली फोकस करना है सिक्योरिटीज के ऊपर, क्योंकि अगर ये चीज आप समझ जाओगे तो आपको ये टॉपिक समझने में काफी आसानी होगी। तो सिक्योरिटीज क्या होती है गाइस? शेयर्स और डिबेंचर्स होते हैं, सिक्योरिटीज होती है ना। हमारी कंट्री के अंदर जो सेबी है, securities exchange board of India, उसका काम क्या होता है कि रेगुलेट करने का, कि हमारी कंट्री के अंदर जितने भी फाइनेंशियल जो ट्रांजेक्शन हो रहे हैं, जो इन्वेस्टमेंट हो रहा है सिक्योरिटीज वगैरह में, तो उसको ये पूरा रेगुलेट करती है, देखती है, मॉनिटर करती है, राइट, हमारी सेबी। और कहीं पर भी इस प्रकार का अगर घोटाला होता है शेयर मार्केट वगैरह में, तो सेबी को जो है वो अप्रोच किया जा सकता है, तो आप जानते होंगे इसके बारे में, राइट। तो ऑल ओवर द वर्ल्ड जितनी भी ऐसी सिक्योरिटीज रेगुलेटर है तो उनको शामिल किया जाता है इसके मेंबर के तौर पर, international organisation of securities commission के मेंबर के तौर पर। क्यों शामिल किया जाता है? क्योंकि सभी जितने भी यानी कि ऑल ओवर द वर्ल्ड जितने भी सिक्योरिटीज रेगुलेटर हैं वो एक स्टैंडर्ड जो है वो गाइडलाइंस को, रूल्स को जो है वो फॉलो करें और बेटर तरीके से जो है वो सिक्योरिटीज मैनेजमेंट पर्पस के लिए और बेटर तरीके से हर एक कंट्री के अंदर सिक्योरिटीज को रेगुलेट किया जा सके और सिक्योरिटी सेक्टर में ग्रोथ और डेवलपमेंट जो है वो लाया जा सके, तो उस पर मेनली फोकस किया जाता है, राइट, इस कमीशन के तहत। क्योंकि इस कमीशन में ऑल ओवर द वर्ल्ड के हम लोग को मेंबर्स देखने को मिलते हैं। और कौन मेंबर्स होते हैं? जो सिक्योरिटी रेगुलेटर्स के तौर पर होते हैं। और आपको ये भी चीज पता होनी चाहिए कि इंडिया के अंदर जो सेबी है वो इसकी मेंबर है, ठीक है, सेबी हमारी इसकी मेंबर है। इसके अलावा अभी IFSCA को, international financial services centres authority को इसका एसोसिएट मेंबर जो है वो बनाया गया है, तो दैट्स वाई ये टॉपिक news में था। और IFSCA वाला जो टॉपिक है ये मैंने आप लोग को डिटेल में कवर कराया हुआ है। IFSC के बारे में आपको जानना जरूरी है, इंटरनेशनल फाइनेंशियल सर्विस सेंटर्स के बारे में काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, लगातार पिछले दो तीन महीनों से ये टॉपिक रिपीट हो रहा है। तो ये टॉपिक आप देखेंगे 25 सितंबर 2020 के lecture में डिटेल में मैंने आप लोग को कवर कराया हुआ है। आपको यूट्यूब के सर्च कॉलम पे लिखना है 25 सितंबर 2020, उसके आगे मेरा नाम लिख देना कमलाक्ष। जो भी सर्च लिस्ट में आपका सबसे पहला वीडियो आएगा वो अपना यही वाला वीडियो होगा। इस वीडियो के 43 मिनट्स 40 सेकंड पर ये टॉपिक मैंने आप लोगों के लिए एक्सप्लेन किया हुआ है, तो इस टॉपिक को जरूर जाकर देख लीजिएगा, राइट। और जिन स्टूडेंट्स के पास पीडीएफ आती है आपको सिंपली यहां पर क्लिक करना है, आपके सामने टॉपिक ओपन हो जाएगा। बट फिर भी कुछ बेसिक फैक्ट जानते हैं कि हमारी कंट्री के अंदर पहली IFSC कहां पर सेटअप हुई थी, तो गुजरात में गिफ्ट सिटी है। गिफ्ट का फुल फॉर्म है Gujarat international finance tech city, GIFT city, यहां पर जो है वो सेटअप हुई है। और इसका काम क्या होता है गाइस, तो देखो सरकार ने IFSCA को भी स्टैब्लिश किया है इसको बेसिकली रेगुलेट करने के लिए, और इसका काम क्या होता है क्या और ये किस प्रकार से जो है वो इंटरनेशनल इन्वेस्टमेंट को जो है वो सपोर्ट करती है, तो पूरी चीज मैंने आप लोग को यहाँ पर डिटेल में एक्सप्लेन की हुई है, तो इसको जरूर आप जाकर देखिएगा, ठीक है। और काफी इजी तरीके से एक्सप्लेन किया, पूरी चीज क्रिस्टल क्लियर आपकी हो जाएगी। इसका हेड ऑफिस कहां पर है? गांधीनगर में ही इसका हेड ऑफिस है। 27 अप्रैल पिछले साल जो है वो स्टैब्लिश किया गया था इसको, इस इंस्टीट्यूशन को, IFSCA को। और December 2019 में हमारी पार्लियामेंट ने एक बिल पास किया था जिसके तहत एक यूनिफाइड अथॉरिटी सेटअप करी जो कि सभी फाइनेंशियल एक्टिविटीज को रेगुलेट करेगी, और ये IFSC के अंदर हमें देखने को मिलती है। और इसके अलावा IOSCO की बात करें, international organisation of securities commission की, तो आधी से ज्यादा चीजें तो आप समझ ही गए हो, थ्योरी में भी देख लो इसके बारे में। तो ये एक इंटरनेशनल बॉडी है, पूरे दुनिया भर की जो वर्ल्ड सिक्योरिटीज रेगुलेटर होते हैं उनको एक साथ लेकर आती है। जैसा मैंने भी आपको समझाया था कि पूरे दुनिया भर में जितने भी सिक्योरिटीज रेगुलेटर हैं वो इसके मेंबर के तौर पर हमें नजर आते हैं। जैसे कि हमारी सेबी भी इसकी मेंबर है और अब तो IFSCA भी इसकी मेंबर के तौर पर हमें देखने को मिल रही है।
आगे की बात करें तो ये रिकॉग्नाइज करती है ग्लोबल स्टैंडर्ड सेटर के तौर पर ये हमें देखने को मिलती है सिक्योरिटी सेक्टर के लिए। तो ऑल ओवर द वर्ल्ड जो है वो सिक्योरिटी को रेगुलेट करने के लिए, सिक्योरिटी सेक्टर के ग्रोथ और डेवलपमेंट के लिए एक सभी कंट्रीज जो है वो मिलकर एक कॉमन तरीके से जो है या फिर एक कॉमन स्टैंडर्ड जो है वो फॉलो करते हुए काम करें, तो इस पर इनका मेनली फोकस होता है। और ये जी ट्वेंटी मेंबर कंट्रीज के साथ जो है वो मिलकर काम करती है और फाइनेंशियल स्टेबिलिटी बोर्ड के साथ और ग्लोबल रेगुलेटरी रिफॉर्म एजेंडा पर इसका काम हमें देखने को मिलता है। 1983 में ये एस्टेब्लिश हुई थी और इसकी जो मेंबरशिप जो है हमें देखने को मिलती है कि वो रेगुलेट करती है 95% पूरे दुनिया भर का जो वर्ल्ड सिक्योरिटी मार्केट है, पूरे दुनिया भर का सिक्योरिटी मार्केट, उस, उसकी जो मेंबर के तौर पर यानी कि जो रेगुलेटर्स उसके हमें देखने को मिलते हैं वो इसके मेंबर के तौर पर सामने नजर आते हैं। 115 इसके ज्यूरिसडिक्शन क्षेत्र अधिकार हम लोग को इसके नजर आते हैं ऑल ओवर द वर्ल्ड। तो ये चीज है जिसके बारे में बस आपको बेसिक सी जानकारी होनी चाहिए, ज्यादा डिटेल में जाने की जरूरत नहीं। बट हाँ, ये वाला टॉपिक आपको बहुत अच्छे से क्लियर होना चाहिए, आईएफएससी वाला टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक, क्योंकि इंडिया की ये बॉडी है। चाइना ने अमेंड किया है अपने डिफेंस लॉ को, तो इसको लेकर ये टॉपिक news में है। चाइना का जो नेशनल डिफेंस लॉ है उसको इसने अमेंड किया है। ये चाइना के अंदर जो सेंट्रल मिलिट्री कमीशन जो है उसको बहुत ज्यादा पावर दे रहा है। एक्सपर्ट्स का मानना यह है कि चाइना अपने इकोनॉमिक एक्टिविटी को प्रोटेक्ट करने पर भी काम कर रहा है और इसकी जो ओवरसीज एसेट्स है उसको प्रोटेक्ट करने पर काम कर रहा है। स्पेशली यहां पर हाईलाइट किया है एक्सपर्ट ने बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के बारे में। तो देखिए यहां पर मैं आप लोग को जो है वो पॉज करना चाहूंगा और आपको बताना चाहूंगा कि मैंने जब जब आपको बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के बारे में पढ़ाया है, थ्योरी में कहीं पर भी मेंशन नहीं था, किसी भी आर्टिकल में मेंशन नहीं था कि चाइना जो है वो बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के थ्रू अपनी मिलिट्री को तैनात कर देगा, अपने ट्रूप्स वगैरह जो है वो तैनात कर देगा अलग-अलग कंट्रीज के अंदर, राइट, और उसके थ्रू वो स्पाई वगैरह करेगा। तो ये चीज मैंने आपको बहुत पहले ही बता दी थी, जब मैंने इवन 2019 से अगर आप मुझे फॉलो कर रहे हैं काफी लंबे समय से, और 2019 में जब मैंने आपको पढ़ाया था बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के बारे में, तो इस चीज का जिक्र मैंने आपसे किया था कि चाइना जो है वो आने वाले समय में अपने बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के थ्रू तीन कॉन्टिनेंट्स के ऊपर कब्जा करेगा ही करेगा, बल्कि अपनी मिलिट्री भी तैनात करेगा, ये कहते हुए कि उसको अपने जो रोड्स हैं या फिर रूट्स हैं उसको उसको सिक्योर रखना है, तो उसकी सिक्योरिटी के लिए वो मिलिट्री तैनात करेगा और सिक्योरिटी के नाम पर वो स्पाई करेगा, निगरानी रखेगा। और इवन कहीं पर भी कोई वॉर लाइक सिचुएशन आती है तो आप ये कह सकते हो कि चाइना के प्यादे जो है वो हर जगह तीन कॉन्टिनेंट्स में तैनात रहेंगे, तो कहीं से भी जो है वो कुछ भी मतलब मतलब स्ट्रेटेजिक एक्टिविटी जो है वो कंडक्ट कर सकता है। तो ये अप्रोच के साथ जो है वो चाइना आज की डेट में काम कर रहा है और इसके बारे में ऑलरेडी मैंने आपको पहले बता दिया था और बका-, बाकायदा आज की डेट में एक्सपर्ट यही कह रहे हैं बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव को हाईलाइट करते हुए। तो मैं आपको ये चीज बताने की कोशिश कर रहा हूं कि आपको, आप जो अपनी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो civil services की, और एक सिविल सर्वेंट की क्वालिटी ये होती है कि उसको आज की डेट के बारे में तो अवेयरनेस होनी चाहिए, बट उसकी अप्रोच इतनी अच्छी होनी चाहिए कि आने वाले समय में क्या होगा उसका प्रेडिक्शन वो बहुत स्ट्रांगली जो है वो लगा सके। और यही चीज की प्रैक्टिस मैं आपकी करवाता हूं। इवन जैसे मैं आपको एक और एग्जांपल देना चाहूंगा, जैसे कि कोरोना वायरस के समय पर, अ, जब पहला लॉकडाउन हुआ था मेरे ख्याल से शायद चौदह पंद्रह दिन के लिए जो लॉकडाउन हुआ था, पहला लॉकडाउन, तो उस समय मैंने आप लोग को बोल दिया था क्लियरली लेक्चर के दौरान कि आप देखिएगा कि ये जो लॉकडाउन है ये एक्सटेंड होगा और तीन एक महीने तक ये लॉकडाउन चलेगा, क्योंकि मैंने आपको बिल्कुल लॉजिकल चीज बताई थी कि सरकार उस समय जो पॉलिसीज लेकर आई थी वो तीन तीन महीने वाली पॉलिसी ला रही थी और बहुत सारी सरकार की पॉलिसी कंटिन्यूअसली तीन तीन महीने वाली थी। तो मैंने क्लियरली जब बोला था तो काफी सारे स्टूडेंट नीचे कमेंट बॉक्स पर विरोध कर रहे थे कि सर नहीं होगा, ऐसा कुछ हो ही नहीं सकता, किसी कंडीशन में नहीं हो सकता, मतलब हम लोग ने जो है वो बहुत पहले ही एक्शन ले लिया है, फैलने देंगे ही नहीं देंगे। तो मैंने आपको क्लियरली बोला था और बाकायदा लेक्चर्स के बीच में ये भी बोला था कि ये कोरोना वायरस के केसेस बहुत ज्यादा होने वाले हैं, बट उस समय काफी लोगों ने विरोध किया था और बट देखिए हुई वो पूरी चीज जैसा मैंने आपको बताया था। Even belt and road initiative वाला अगर आप लोगों ने मेरा टॉपिक पढ़ा होगा तो आप रिलेट कर गए होंगे कि मैंने उस समय ही ये वाली चीज आपको बता दी थी कि चाइना के अंदर जो है वो हम लोग को देखने को मिलेगा कि मिलिट्री एक्सपेंशन करेगा और उसको लेकर इसने काम अपना शुरू कर दिया है, राइट। ये बाकायदा experts belt and road initiative को हाईलाइट करते हुए कह रहे हैं। तो कहने का मतलब यह है कि आपका आंसर ऐसा होना चाहिए कि वो सिविल सर्वेंट की क्वालिटी जो है वो उसमें दिखनी चाहिए आपके आंसर में, कि आप अगर किसी टॉपिक को समझ के लिख रहे हो तो आप ऐसा लिखो कि आपको आज के बारे में तो पता होना ही होना चाहिए, बल्कि फ्यूचर में क्या होगा उसका भी प्रेडिक्शन आपको करते हुए एक अच्छा आंसर लिखना चाहिए, राइट। क्योंकि आपके आंसर में ही जो आपकी कॉपी चेक करेंगे वो आपके अंदर सिविल सर्वेंट की क्वालिटी भी देखेंगे कि आप ऑफिसर बनने लायक हो कि नहीं हो, क्योंकि ऑफिसर की क्वालिटी ये होती है कि वो किसी भी चीज पर आज की बात तो करते ही करते हैं, बैकग्राउंड की बात भी करते हैं और आने वाले समय में क्या होगा उसका प्रिडिक्शन भी देते हैं। और प्रिडिक्शन ऐसे ही नहीं होना चाहिए, इतना स्ट्रांग होना चाहिए कि वो एग्जैक्टली हो। और मेरे ख्याल से शायद आपने ऑब्जर्व किया ही होगा जो अपन एनालिसिस यहाँ पर कंडक्ट करते हैं उसमें प्रिडिक्शन जो मैं आपको अलग से जो आउट ऑफ द बॉक्स जाकर कुछ पॉइंट्स बताता हूं उन्हीं से ही रिलेटेड चीजें जो है वो आगे चल के आपको देखने को मिलती हैं, राइट। चलो एनीवेज ज्यादा बात इसकी नहीं करूंगा मैं, आपको यही बताना चाह रहा हूं कि काफी सारे स्टूडेंट डाउट कर जाते हैं कि आप सर जो एक्स्ट्रा चीज बता रहे हो वो काम की होगी कि नहीं होगी, ये लिखना सही होगा कि नहीं होगा। डेफिनेटली लिखो, क्योंकि मैं जो आपकी अप्रोच बिल्डअप करता हूं वो बिल्कुल लॉजिकल पर्सपेक्टिव से बिल्डअप करता हूं। यहां पर कोई भी ऐसा नहीं है कि मैंने कुछ तो भी उठा के बोल दिया, जो भी चीज एक्यूरेट होती है और मैं जब यहां पर आपसे बात करता हूं तो उसके पीछे जो नॉलेज का सोर्स होता है वो बहुत सारी मैगजीन, बहुत सारे आर्टिकल्स, उसको मिलाकर मैं आपको एक साथ जो है वो चीजें यहां पर प्रोवाइड कराता हूं। तो इसलिए लेक्चर्स को रेगुलरली देखो, लेक्चर को स्किप जो है वो बिल्कुल मत किया करो, क्योंकि स्टूडेंट को लगता है कि ये आर्टिकल जो है, क्योंकि मेरे, मुझे कुछ स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने बोला था कि सर हम लोग अगर आपके सिर्फ हैंडआउट से पढ़ लें, वीडियो ना देखें तो चलेगा क्या? देखो अगर टाइम नहीं है तो हैंडआउट से पढ़ लो, बट रेगुलरली अगर आप वीडियो देखोगे तो आपको नॉलेज बिल्डअप आपकी काफी अच्छी होगी। वो इसलिए क्योंकि आंसर लिखते समय बहुत सारी अप्रोचेस की आवश्यकता होती है, राइट। तो वीडियो देखना जरूरी है, ठीक है, उस पर आप कॉम्प्रोमाइज करो मत करो, क्योंकि अगर आप कॉम्प्रोमाइज करोगे, क्योंकि देखो अगर आपको पढ़ना ही होता तो न्यूज़पेपर अवेलेबल है, आप न्यूज़पेपर से आर्टिकल पढ़ लो ना, वीडियो क्यों देख रहे हो आप, जिससे कि आपकी अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो, स्पेशली इस प्रकार के कुछ टॉपिक में जो कि ऐसे हम लोग को देखने को मिलते हैं। I am sorry मैंने आपको थोड़ा इसमें ज्यादा समय लिया, बट क्या होता है कि स्टूडेंट को बताना जरूरी होता है, राइट।
अमेंडमेंट जो है गाइस चाइना का, वो ये भी कह रहा है कि चाइना ग्लोबल सिक्योरिटी गवर्नेंस में पार्टिसिपेट करेगी, ये काफी सारी मल्टीलैटरल सिक्योरिटी टॉक्स में भी इन्वॉल्व होगी। अब ये दूसरी कंट्री के साथ भी एंगेज होगी, क्योंकि ऑब्वियस ही बात है कि इसको अपनी मिलिट्री को तैनात करना है, एक्सपेंड करना है, तो इसको दूसरी कंट्री का सपोर्ट भी तो चाहिए ना, दूसरी कंट्री के साथ एग्रीमेंट करना इसका जरूरी है। हालांकि इसके बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव में इसने बाकायदा चीजों को मेंशन किया है कि ये अपनी, अ, मतलब, अ, अपनी रूट जो है उसके प्रोटेक्शन के लिए, अ, अपनी सिक्योरिटी वगैरह जो है वो तैनात करेगा, राइट। तो इसने बाकायदा यहाँ पर मेंशन किया था अपने एग्रीमेंट में, और सिक्योरिटी पर्पस के लिए तो वो तैनात करेगा ही करेगा, बट फिर भी किसी भी कंट्री को जो है वो कोई प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए, तो उसको लेकर ये मल्टीलेटरल सिक्योरिटी टॉक्स भी कंडक्ट करेगा। इवन इसने ये भी कहा है कि ये एक ऐसे इंटरनेशनल रूल्स ये तैयार करेगा जो कि वाइडली एक्सेप्टेबल होंगे, यानी कि सभी उसको एक्सेप्ट कर सकेंगे, फेयर होंगे और रीजनेबल होंगे। ये चीज इसने मेंशन क्यों करी है? क्योंकि इसको वहां पर जाकर अपना गढ़ बनाना है, तैनात होना है, और एक बार इसको अलाउ कर दिया अपनी मिलिट्री को तैनात करने के लिए, तब ये तीन कॉन्टिनेंट्स के ऊपर जो है वो बहुत मतलब स्ट्रॉन्ग पावरफुल कंट्री के तौर पर भी ये देखने को मिलेगा, और दबदबा इसका बहुत ज्यादा हो जाएगा, और तीन कॉन्टिनेंट्स के अंदर खतरनाक तरीके से अपनी मोनोपोली जमा लेगा चाइना। तो आने वाली स्थिति काफी खराब है अगर चाइना को काउंटर नहीं किया गया तो। आगे की बात करें गाइस तो इसका टारगेट क्या है? जो इसकी पीपल लिबरेशन आर्मी जो हम लोग को देखने को मिलती है उसको इसे वर्ल्ड क्लास मिलिट्री बनाना है, और यूनाइटेड स्टेट्स की जैसी मिलिट्री है ना, काफी पावरफुल हम लोग को यूनाइटेड स्टेट्स की मिलिट्री देखने को मिलती है, तो उसी के इक्विवेलेंट इसको 2049 तक बनाना है। और 2049 ही क्यों? क्योंकि 2049 में चाइना की पीपल रिपब्लिक ऑफ चाइना जो है उसको 100 साल कंप्लीट हो जाएंगे, राइट। तो इसकी शुरुआत जो हुई थी पीपल रिपब्लिक ऑफ चाइना की वो 1949 से हुई थी, ये वाली फैक्ट भी आपको थोड़ा पता होना चाहिए। और 2049 में इसको 100 साल कंप्लीट होंगे। तो ये था गाइस पूरा ओवरऑल टॉपिक जिसके बारे में आपको एक अच्छा आइडिया होना चाहिए। ट्रांस फैट से रिलेटेड ये टॉपिक है, तो ट्रांस फैट के बारे में ऑलरेडी मैं आप लोगों की पूरी चीजें डिटेल में कवर करा चुका हूं, बट फिर भी एक बार अपन गो थ्रू कर लेंगे ट्रांस फैट के बारे में। तो देखिए, ट्रांस फैट जैसे ही सुनो तुरंत दिमाग में आना चाहिए कि ट्रांस फैट के कंजम्पशन से जो भी लोग ट्रांस फैट को ज्यादा कंज्यूम करते हैं तो उनके काफी ज्यादा चांसेस होते हैं हार्ट अटैक के। तो ट्रांस फैट जो है डायरेक्ट हार्ट में जो है वो असर करता है, राइट, क्योंकि आर्टरीज वगैरह जो होती है उसको ये कम कर देता है, तो ये चीज हमें देखने को मिलती है। और साथ ही साथ लिवर पर भी ये अफेक्ट करता है, हार्ट और लिवर पर ट्रांस फैट। तो अभी क्या हुआ है, F S S A I, food safety and standard authority of India, इसने लिमिट लगा दी है ट्रांस फैटी एसिड पर कि ऑयल्स में और फैट्स में जो ट्रांस फैटी एसिड का उपयोग किया जाता है, जो मिलाया जाता है ट्रांस फैटी एसिड को या फिर सिंपली ट्रांस फैट्स को, तो उसके ऊपर लिमिट लगा दी है। आज की डेट तक जो परमिसिबल लिमिट थी ट्रांस फैटी एसिड को मिलाने की वो 5% थी, अब इसको घटाकर 2021 में 3% किया गया और 2022 में 2% रखा गया है, राइट, कि ट्रांस फैटी एसिड को 3% ही मिलाया जाएगा ऑयल्स में और फैट्स में 2021 में, और 2022 में इसको मात्र 2% मिलाया जाएगा। अभी ये 5% है, राइट। और इसको अमेंड किया है इस चीज के लिए, इस रूल्स को लाने के लिए, इस लिमिटेशन को लगाने के लिए food safety and standard prohibition and restriction on sales regulation को अमेंड किया गया है।
और ये बेसिकली रेगुलेशन जो है, रिवाइज रेगुलेशन, ये किन किन चीजों में अप्लाई होगा, तो एडिबल रिफाइंड ऑयल्स जो होते हैं, वनस्पति जो होती है, वनस्पति यानी कि पार्शियली हाइड्रोजनेटेड ऑयल्स जिसको अपन बोलते हैं, मार्गरीन, और इसके अलावा बेकरी शॉर्ट शॉर्टनिंग्स और दूसरे मीडियम कुकिंग के जैसे कि वेजिटेबल फैट हो गया या मिक्स्ड फैट हो गया, तो इन सब में ये ट्रांस फैटी एसिड जो मिलाया जाता है तो उसके लिए ये नियम जो है वो लाए गए हैं, लिमिटेशन जो है वो लगाई गई है। और ट्रांस फैट जो है गाइस डायरेक्टली एसोसिएटेड है हार्ट अटैक, हार्ट अटैक जो है वो ज्यादातर उन लोगों को होता है जो लोग ट्रांस फैट का कंजम्पशन करते हैं। तो जैसा मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था, और कोरोनरी हार्ट डिजीज का रिस्क काफी ज्यादा होता है, हार्ट मतलब हार्ट डिजीज हो गई या हार्ट अटैक हो गया, तो ट्रांस फैट कंजम्पशन से इन सब चीजों का काफी ज्यादा खतरा होता है। और वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने बताया कि अप्रोक्सीमेटली 5.4 लाख मृत्यु पूरे दुनिया भर में हर साल होती है industrially produced trans fatty acid के इंटेक पर। तो ट्रांस फैटी एसिड जो इंडस्ट्रीज में बनते हैं तो उसके कंजम्पशन के कारण साढ़े पांच लाख के आसपास लगभग मृत्यु जो है वो पूरे दुनिया भर में हर साल होती है। और डब्ल्यू एच ओ का एक टारगेट है कि पूरे दुनिया भर में से 2023 तक ट्रांस फैट्स को एलिमिनेट कर देना है टोटली, राइट, 2023 तक। तो ट्रांस फैट्स क्या है, तो इसको ट्रांस फैटी एसिड कहा जाता है या सिंपली ट्रांस फैट्स कहते हैं। तो काफी हार्मफुल टाइप है ये फैट्स का, और एडवर्स इफेक्ट इसका बॉडी में देखने को मिलता है। जैसे मैंने आपको बताया हार्ट अटैक के चांसेस काफी ज्यादा हो जाते हैं। इसके अलावा ये आर्टिफिशियली प्रोड्यूस होता है ज्यादा मात्रा में, बट ये नेचुरली भी हम लोग को देखने को मिलता है। तो याद रखिएगा ट्रांस फैट्स जो होते हैं वो इंडस्ट्रीज में भी बनते हैं और नेचुरली भी पाए जाते हैं, बट नेचुरली काफी कम मात्रा में पाए जाते हैं। हमारी डाइट के अंदर आर्टिफिशियली ट्रांस फैटी एसिड जो होता है या फिर नेचुरल ट्रांस फैटी एसिड जो हम लोग को देखने को मिलता है वो प्रेजेंट रहता है, राइट, डाइट में। तो आर्टिफिशियल ट्रांस फैटी एसिड जो होता है ये कैसे बनता है, तो इंडस्ट्री के अंदर हाइड्रोजन को रिएक्ट करवाया जाता है ऑयल के साथ और उस समय ये फैट बनाता है, क्योंकि देखो फैट की भी आवश्यकता होती है, जैसे बटर हो गया, घी हो गया, ये सब क्या फैट है, but trans fatty acid industries में बनता है और ये बिल्कुल बटर घी की तरह ही दिखाई देता है, स्वादिष्ट भी होता है और इसलिए और सस्ता भी होता है थोड़ा, तो इसलिए ज्यादातर लोग जो है वो इसको उपयोग करते हैं, राइट। ज्यादातर होटल्स वगैरह में ट्रांस फैटी एसिड बहुत ज्यादा हमें देखने को मिलता है। तो ट्रांस फैटी एसिड जो होता है गाइस, तो ये वेजिटेबल ऑयल्स जो होते हैं, मैंने आपको वनस्पति जो बताया था, hydrogenated, partially hydrogenated vegetable oils जो होते हैं, वनस्पति जो होते हैं, राइट, मार्जरीन जिस जो होती है, और नेचुरल ट्रांस फैटी एसिड जो होते हैं वो मीट या फिर डेयरी प्रोडक्ट्स में पाए जाते हैं, बट वो काफी कम मात्रा में हमें देखने को मिलते हैं। But artificial trans fatty acids काफी ज्यादा होते हैं और इसको बहुत ज्यादा जो है वो उपयोग में लिया जाता है, क्योंकि खाने को ये टेस्टी बना देते हैं, राइट। तो ये चीज है, तो ये एक आपको जानकारी होनी चाहिए इस टॉपिक के बारे में।
गाइस समझेंगे अक्रॉस स्कीम के बारे में। अक्रॉस का फुल फॉर्म है atmosphere and climate research modelling observing systems and services. क्या समझ में आया आपको नाम से? तो एक ऐसी स्कीम है जो कि एटमॉस्फेयर और क्लाइमेट की रिसर्च को प्रमोट करने का काम करती है और इवन एटमॉस्फेयर और क्लाइमेट से रिलेटेड, उसको ऑब्जर्व करने से रिलेटेड वेरियस सिस्टम्स और सर्विसेज प्रोवाइड कराने का काम करती है। तो मोटे मोटे तौर पर हमारा जो जैसे वेदर है, अब वेदर फोरकास्टिंग के लिए वेरियस टेक्नोलॉजीज का उपयोग होता है, वेरियस सिस्टम्स की आवश्यकता होती है, राइट। और क्लाइमेट फोरकास्ट करने के लिए एनालिसिस करनी होती है एक्सपर्ट्स को, तो उसके लिए रिसर्च वगैरह की भी आवश्यकता होती है। तो ये सब चीजें जो है वो इसमें हमें देखने को मिलेगी। तो ये अर्ली वार्निंग सिस्टम्स भी प्रोवाइड कराएगी ये स्कीम, कि जिससे कि पहले से जो है वो वेदर के बारे में पता लग सके। तो ये उसको, उसको, उससे रिलेटेड ये स्कीम है। और ये बेसिकली एक प्रकार की अम्ब्रेला स्कीम है। अम्ब्रेला स्कीम यानी कि, इस स्कीम के अंडर और भी स्कीम्स आती हैं, राइट। और वार्निंग वगैरह साइक्लोन के बारे में, स्टॉर्म्स के बारे में, तूफान के बारे में, साइक्लोन के बारे में, हीट वेव के बारे में, थंडर स्टॉर्म के बारे में ये प्रोवाइड कराएगी। और इस प्रकार की वेदर और क्लाइमेट सर्विसेज जो है ये प्रोवाइड कराएगी। और अक्रॉस स्कीम जो है ये एटमॉस्फेरिक साइंस प्रोग्राम के तौर पर हमें देखने को मिलती है मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस के। और अभी recently ministry of earth science ने इस स्कीम को रिव्यू किया था, दैट्स वाई ये टॉपिक हमें news में देखने को मिला था। इस स्कीम के बेनिफिट क्या आएगा, तो इंप्रूव्ड वेदर, क्लाइमेट और ओशियन फोरकास्ट जो है वो इस स्कीम के थ्रू मिलेगा। नई नई टेक्नोलॉजीज हमें देखने को मिलेंगी, राइट, इस स्कीम के तहत। साइंटिफिक और टेक्निकल स्टाफ जो होगा इस स्कीम के अंडर, राइट, वेरियस, और इवन प्रमोट भी किया जाएगा कि ज्यादा से ज्यादा एक्सपर्ट जो है वो वेदर रिलेटेड फील्ड में जो है वो सामने आए, राइट। ज्यादा लोगों को मोटिवेट किया जाएगा कि वो, अ, वेदर रिलेटेड जो फील्ड है उस पर जो है वो शामिल हो आए, और उससे क्या होगा, एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज भी जनरेट होगी काफी सारे लोगों के लिए। तो ये चीज है। और काफी सारी एजेंसीज है जैसे कि कृषि विज्ञान केंद्र हो गया, आईसीएआर का, यूनिवर्सिटीज है काफी सारी, और लोकल म्युनिसिपैलिटीज जो है उनको टाई अप किया गया है और, अ, इस स्कीम के साथ, और उनको वेरियस एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज जो है वो उनको प्रोवाइड की जा रही है, लोगों के लिए एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज प्रोवाइड की जा रही है कि लोग जो है वो, अ, इस पर वेदर बेस्ड सर्विसेज पर जो है वो काम कर सकें, राइट। तो ये चीज हम लोग को देखने को मिल रही है। तो ये है बेसिक सी चीज जिसके बारे में आपको आइडिया होना चाहिए। pib की रिपोर्ट थी है, तो इसमें अपन ने, अ, यानी कि ये पूरी जो इमेज है आपको ये जो दिखाई दे रही है, तो, अ, उसी को ही यहाँ पर मेंशन किया है आप लोगों के लिए, ठीक है। गाइज यहाँ पर इंडिया के अंदर दो वैक्सीन जो है, है वो अप्रूव की गई है, उसके बारे में अपन बात करेंगे। कोवैक्सीन इसके बारे में ऑलरेडी अपन बात कर चुके हैं, और सीरम इंस्टीट्यूट की कोविशील्ड के बारे में भी अपन बात करेंगे। हालांकि सीरम इंस्टीट्यूट की वैक्सीन के बारे में भी अपन ने बात करी थी, बट इन दोनों के बारे में फिर से एक बार देख लेते हैं बेसिक फैक्ट्स जिनको आपको याद रखना है। तो सबसे पहली चीज तो डीसीजीआई ने इन दोनों ही वैक्सीन को अप्रूव कर दिया है और ये रेस्ट्रिक्टेड इमरजेंसी यूज के लिए अप्रूव की गई हैं, राइट। और ना ही कोविशील्ड और ना ही कोवैक्सीन, दोनों ही वैक्सीन ने फेज थ्री ट्रायल जो काफी क्रूशियल होता है वो दोनों ने ही अभी तक कंडक्ट नहीं किया है।
और एक्सपर्ट कमेटी ने रिकमेंड कर दिया कि इसको अप्रूव कर दिया जाए, इन दोनों वैक्सीन को मार्केट में अलाउ कर दिया जाए, राइट, क्योंकि कोरोना वायरस की वैक्सीन की काफी ज्यादा आवश्यकता है। तो एक एक करके देखते हैं। पहले कोविशील्ड की बात करते हैं। तो कोविशील्ड को किसने डेवलप किया है? तो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी ने एस्ट्राजेनेका के साथ मिलकर जो है वो इसको डेवलप किया और पुणे के अंदर जो सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया है ये इसकी मैन्युफैक्चरिंग और ट्रायल पार्टनर के तौर पर हमें देखने को मिलती है। इस वैक्सीन के अंदर चिंपांजी वायरल वेक्टर है, उसका रेप्लिकेशन डेफिशिएंट हम लोग को चिंपांजी वायरल वेक्टर का देखने को मिलता है और ये कॉमन कोल्ड वायरस का वीक वर्जन के तौर पर हमें नजर आता है। तो ये जो वायरस है ये बेसिकली इंफेक्शन करता है चिंपांजी को, बट ये वीक वर्जन है इसका। और दूसरी बात रेप्लिकेशन डेफिशिएंट है, इसका मतलब कि ये बॉडी में जाकर बढ़ेगा नहीं, यानी कि फैलेगा नहीं बॉडी में, फर्स्ट पॉइंट। और दूसरी बात, इसमें जेनेटिक मटेरियल डाला गया है सार्स कोव टू का, इसके स्पाइक प्रोटीन के पर्पस के लिए। देखिए मैंने अभी एक हफ्ता भी नहीं हुआ है शायद अपन ने डिस्कस किया था कि वायरस के कौन से कौन से टाइप्स होते हैं, तो उसमें इन सब चीजों के बारे में भी मैंने आपको डिटेल में एक्सप्लेन किया था। जिन स्टूडेंट्स ने प्रीवियस लेक्चर्स नहीं देखे गाइस डेफिनेटली देखो, और अगर आप 2021 में अपीयर हो रहे हो तो January 2020 से अभी टाइम है, पूरे लेक्चर्स 2x की स्पीड में देखना चाहो देख लो, या फिर मैगजीन से एक बार पढ़ लो, क्योंकि अभी टाइम है आपके पास। क्योंकि बाद में फिर अप्रैल वगैरह आएगा तो मैं खुद ही नहीं बोलूंगा कि आप जो है वो पूरा पूरा पढ़ो, क्योंकि इतना टाइम बचता नहीं है, एक रीडिंग करने का भी टाइम बचता नहीं है। एटलीस्ट आप जो है वो 15-20 दिन लेकर जो है वो पूरे प्रीवियस टॉपिक निपटा डालो, अभी टाइम है आपके पास। अब देखो ये बात हो गई कोविशील्ड की, अब बात करेंगे कोवैक्सीन की। इसको भारत बायोटेक के द्वारा डेवलप किया गया, इंडिया की पहली, इंडिया में ही बनाई गई ये वैक्सीन है कोरोना वायरस की, और भारत बायोटेक ने डेवलप करी है वैक्सीन को Indian Council of Medical Research और नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी के साथ कोलैबोरेट करते हुए। और इसमें इनएक्टिवेटेड वैक्सीन हम लोग को नजर आती है, तो ये भी एक टाइप होती है वैक्सीन की, इनएक्टिवेटेड वैक्सीन, और वेक्टर वाली वैक्सीन भी होती है, वायरल वेक्टर वाली, राइट, जिसके बारे में भी अपन ने डिस्कस किया था। तो ये बेसिकली इनएक्टिवेटेड वैक्सीन है जिसमें जो लाइव माइक्रो ऑर्गेनिजम्स है वो इनएक्टिवेटेड है या फिर मरे हुए हैं, जिंदा नहीं है वो, या फिर अगर जिंदा भी है तो वो वायरस जो है वो फैलाएंगे नहीं बॉडी के अंदर, इस प्रकार के हैं। बट इस और इसमें इनके रेप्लिकेट करने की एबिलिटी जो है वो खत्म कर दी गई है, डिस्ट्रॉय कर दी गई, क्योंकि जिससे कि बॉडी के अंदर ये फैले ना, राइट। और दूसरी बात, हमारे इम्यून सिस्टम इसको स्टिल रिकॉग्नाइज कर जाएंगे और अपने अपनी इम्यूनिटी को स्ट्रांग बना लेंगे इस वायरस के अगेंस्ट। तो इसके लिए ये वायरस जो है वो मतलब बॉडी के अंदर जाकर ये काम करेगा, हमारे इम्यून सिस्टम को बूस्ट करने का काम करेगा, राइट। ये वाला वायरस जो भारत बायोटेक के द्वारा बनाया गया है। और क्या ये वैक्सीन को लेना सेफ है? तो काफी सारे लोग जो है गाइस वो डर रहे हैं हमारे इंडिया के अंदर। इवन अपन ने डिस्कस भी किया था कुछ समय पहले, एक सर्वे के बारे में अपन ने बात करी थी जिसमें मेंशन था कि इंडिया में लोग जो है वो डर रहे हैं, लोगों को लग रहा है कि ये वैक्सीन जो है वो क्योंकि वैक्सीन के बारे में इंफॉर्मेशन है नहीं ज्यादा कि इसके क्या साइड इफेक्ट हो सकते हैं, लोग डर रहे हैं कि कहीं जो है वो इस वैक्सीन को लेने के बाद लोगों की मौत ही ना हो जाए या फिर कुछ साल के बाद ना मौत हो जाए, तो ऐसी भी हम लोग को डर जो है वो लोगों के बीच में देखने को मिल रहा है। तो इसलिए लोग बाग जो है वो वैक्सीन लेने से बेसिकली अभी इग्नोर कर रहे हैं, मना कर रहे हैं, राइट। और एक्सपर्ट्स का मानना यह है कि ज्यादा अगर हम लोग वैक्सीन के ट्रायल से रिलेटेड इंफॉर्मेशन पब्लिक के बीच में फैलाते रहेंगे, राइट, स्प्रेड करेंगे, पब्लिक को बताएंगे कि ये वैक्सीन सेफ है, उसका ट्रायल कंडक्ट हुआ है, सेफ एंड सिक्योर ट्रायल उसका कंडक्ट हुआ है, तो शायद लोगों के बीच में कॉन्फिडेंस आए और लोग वैक्सीन को लेने पर विचार करना शुरू करें। क्योंकि अभी भी काफी सारी मिथ वगैरह जो है वो मार्केट में घूम रही है, काफी सारे रूमर्स वगैरह मार्केट में हम लोग को देखने को मिल रहा है जो कि वैक्सीन के अगेंस्ट बताए जा रहे हैं, राइट। बट ऐसा होना करना नहीं है, वैक्सीन तो लेना जरूरी है। अब अब देखिए ऑब्वियसली बात है कि कोरोना वायरस के अगेंस्ट ये अब वैक्सीन जो है वो साइंटिस्ट रिसर्चर ने बनाई है, तो ऑब्वियसली बात है ये तो सोच समझ के बनाई होगी ना कि बॉडी के अंदर इसका कोई सीवियर नेगेटिव इंपैक्ट जो है वो पड़ेगा नहीं, राइट। तो ये सब चीजें तो देखी होगी तब जाकर तो ये वैक्सीन बनाई होगी। बट हाँ, फिर भी अब कुछ कह नहीं सकते कि बॉडी के अंदर किस प्रकार से ये रिएक्ट करे या कुछ सालों के बाद कैसे रिएक्ट करे, क्योंकि वाली भी एक समस्या होती है। बट फिर भी साइंटिस्ट रिसर्चर पे अपन भरोसा तो कर ही सकते हैं। हमारी कंट्री के अंदर ये वैक्सीन दी जा रही है तो ऑब्वियस ही बात है, और दूसरी जगह पर भी टेस्ट वगैरह कंडक्ट करवा के ही ये वैक्सीन दी जाएगी। और इमरजेंसी यूज ऑथराइजेशन इंडिया के अंदर जो है वो किस प्रकार से होता है, तो देखिए ये एक टॉपिक इंपॉर्टेंट है इमरजेंसी यूज ऑथराइजेशन का। ये वाला आप टॉपिक देख लो, क्योंकि यहां पर जो आपको मेंशन है यानी कि इस टॉपिक यानी कि इस आर्टिकल के अंदर वो उतना ज्यादा डिटेल में नहीं है, बट यहां पर मैंने पूरी चीज डिटेल में आपको एक्सप्लेन करी हुई है। इमरजेंसी यूज ऑथराइजेशन वाला ये टॉपिक आप देख लेना, चार December को ही मैंने टॉपिक एक्सप्लेन किया है आपको, अभी कुछ समय पहले ही डिस्कस किया था इस टॉपिक को। आप चार December के lecture में ग्यारह मिनट अड़तीस सेकंड पे जाएंगे आपको तो ये टॉपिक मिल जाएगा, ये जरूर देख लेना आप टॉपिक, ठीक है। तो ये चीज है जिसके बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए और ये उसी पर ही आपको मिल जाएगा, इमरजेंसी यूज ऑथराइजेशन पर भी ये पूरी चीज मैंने एक्सप्लेन करी हुई है डिटेल में, ठीक है। तो ये था अपना आज का लास्ट टॉपिक गाइस, और मैंने आपको जितने भी टॉपिक्स पढ़ाए अगर आपको अच्छे से क्लियर हो गए, दिमाग में बैठ गए, तो लाइक का बटन जरूर हिट कीजिएगा, नए आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर जरूर करिएगा गाइस। और आपका जो आज का होमवर्क है वाईकॉम सत्याग्रह के बारे में आपको पढ़ना है और I F S C A इसके बारे में आपको पढ़ना है और इनसे रिलेटेड आपको हैंड रिटन नोट्स बनाने हैं। और अगर आप ऐसा कर लेंगे तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा सर होमवर्क डन, मुझे पता लग जाएगा आपने होमवर्क कंप्लीट कर लिया है। और पीडीएफ पेड पैकेज अगर आपको चाहिए तो इसकी फीस मात्र हंड्रेड रुपीज पूरे महीने की है। इसमें आपको डेली लेक्चर्स की पीडीएफ दी जाती है, आपको हैंड आउट नोट्स प्रोवाइड किए जाते हैं, आपके रिवीजन के लिए आपको वीकली कंपाइलेशन दिया जाता है पीडीएफ का, आपको मंथली मैगजीन प्रोवाइड की जाती है। इसका अगर आपको सैंपल देखना है किस प्रकार की इसकी क्वालिटी होती है, पेड पैकेज के अंदर जो मटेरियल आपको मिलता है, तो नीचे डिस्क्रिप्शन पर सैंपल का वीडियो आपको मिल जाएगा, वो आप देख लीजिएगा। ये ऑफर भी है, आप ऑफर चाहे तो ले सकते हैं, इसको पढ़ लीजिएगा। और कैसे ज्वाइन करना है तो उसको आप पढ़ लीजिए वीडियो को पॉज करके कि किस प्रकार से आपको ज्वाइन करना है। और पेमेंट वगैरह के बारे में पूरी इंफॉर्मेशन नीचे डिस्क्रिप्शन पर दी हुई है। इस क्यूआर कोड का भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं पेमेंट करने के लिए, राइट, या फिर पूरी डिटेल तो ऑलरेडी नीचे डिस्क्रिप्शन पे दी हुई है, ठीक है। और विद इन ट्वेंटी फोर आवर्स जो है वो आपको ऐड कर लिया जाएगा आपकी पेमेंट करने के बाद और ये पूरी डिटेल भेजने के बाद।
और अगर कोई समस्या आती है पेमेंट करने में या फिर मुझसे आपको कुछ भी पूछना है Current Affairs से रिलेटेड, तो आप फेसबुक पर मुझे मैसेज करके पूछ सकते हैं। और अगर आप फेसबुक पर नहीं है तो ये मेरा नंबर है, सेव कर लीजिए nine seven one three two eight two eight three eight. इस नंबर पर याद रहे कॉल नहीं करना है, कॉल अटेंड नहीं किए जाएंगे। इस नंबर पर आप एसएमएस के थ्रू, और अगर आप टेलीग्राम करो तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि टेलीग्राम आप करोगे तो बेटर रहता है, क्योंकि उसमें कुछ फोटो आपको भेजनी है या कुछ भी चीज अगर आपको भेजना है तो मैं टेलीग्राम में आसानी से भेज पाता हूँ। एसएमएस में वो लिमिटेशन होता है, तो फिर आप टेलीग्राम कर दोगे तो बहुत अच्छी बात है, मेरा आपके पास रिप्लाई जो है वो विद इन ट्वेंटी फोर आवर्स आ जाएगा। और बाकी व्हाट्सएप भी मैं अभी शुरू करूंगा। अभी क्या मैं स्मार्टफोन वाला यूज नहीं करता हूँ, मेरी जो सिम लगी होती है वो नोकिया वाले कीपैड फोन में लगी होती है, तो इसलिए मेरे लिए भी दिक्कत होती है। बट फिर भी अभी कुछ समय बाद अपन स्मार्टफोन ले लेंगे तो फिर मैं व्हाट्सएप की फैसिलिटी भी अवेलेबल करा दूंगा, ठीक है। अभी जो मैं काम करता हूँ वो अपने इससे करता हूँ, आईपैड से करता हूँ और इसे लैपटॉप से, मैकबुक से करता हूँ, राइट। तो अपने पास वो स्मार्टफोन नहीं है, अभी स्मार्टफोन खरीदेंगे मार्च में खरीदेंगे, सोच के रखा है, तो मार्च में जब खरीदेंगे तब व्हाट्सएप भी यहाँ पर ले आऊंगा आप लोगों के लिए, क्योंकि स्टूडेंट बोलते हैं कि सर व्हाट्सएप भी रखा करो। तो ठीक है, तो आप मुझे टेलीग्राम पर अभी जो है वो मैसेज कर दीजिएगा, मेरा रिप्लाई आपके पास विद इन ट्वेंटी फोर आवर्स आ जाएगा। जो भी आपको पूछना है आप पूछ सकते हैं, ठीक है। और अगर आप टेलीग्राम पर हैं तो अपने आप डिस्क्रिप्शन पर चेक कीजिए, अपने टेलीग्राम के ग्रुप भी है, चैनल भी है, उसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो चलो अब अपन मिलेंगे कल, तब तक के लिए bye bye, take care, have a great day ahead, tata.